बताओ कौन कहता है कि संविधान बदल देंगे? उनसे कह दो कि अपनी औकात में रहे और अपनी गंदी नीयत और सोच बदल दे, वरना भीम के बच्चे उन्हें नेस्ता नाबूद कर देंगे। तुम्हारे इस गंदी मनुवादी सोच को रौंद दिया जाएगा। मोदी सरकार 10 वर्ष, पिछले 10 वर्षों से वे देश के संविधान को छीड़ करते चले जा रहे हैं और इससे जो है कि नागरिकों के, किसान, मजदूर, युवा सभी के अधिकारों का, मूलाधिकारों का हनन हुआ है। इस सरकार को उखाड़ फेंकिए।
नमस्कार, हम अपनी चुनावी यात्रा में दिल्ली में यात्रा कर रहे हैं और कुछ लोगों से बातचीत कर रहे हैं, तो हमें हमारी मुलाकात हुई है नरेश राज अंबेडकर जी से।
राज
सर, आप क्या ये सुनाना चाहते हैं? का, काफी देर से आप ये कह रहे हैं।
मैं सर ये सुनाना चाहता हूँ कि आज मोदी सरकार 10 वर्ष, पिछले 10 वर्षों से देश के संविधान पर लगातार मतलब वार की है। वे देश के संविधान को छीड़ करते चले जा रहे हैं और इससे जो है कि नागरिकों के, किसान, मजदूर, युवा सभी के अधिकारों का, मूलाधिकारों का हनन हुआ है। तो मैं चाहता हूं इस चीज़ को देखते हुए कि बाबा साहब ने जो अपने संघर्षों से, विचारों से और अपने कुर्बानियों से हम लोगों के पूरे देश के जनता को जो अधिकार दिया गया है और जो संविधान दिए, मूल रूप से जब जब संविधान रहेगा तो सभी के अधिकार सुरक्षित रहेंगे, जब संविधान ही नहीं रहेगा तो सबका अधिकार समाप्त हो जाएगा। तो मैं इस संविधान को बचाने के लिए मैं चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से देश दुनिया ये सुने कि ये और जागे, सुने ना बल्कि जागे भी कि हम सभी बहुजन समाज और देश के जनता, किसान, मजदूर, युवा इस संविधान को बचा लीजिए। इस बार जो है नरेंद्र मोदी और भाजपा के खिलाफ वोट डालिए। इंडिया गठबंधन अगर जीत रही है तो किसी भी गठबंधन का कोई भी हो, आ, किसी भी पार्टी का हो, आप उसे जिताइए ताकि भाजपा अगर हटेगी तभी संविधान बच पाएगा।
आ, आप सुनाए। हाँ बिल्कुल।
तो साथियों, मैं अपनी कविता सुना रहा हूं। बताओ कौन कहता है कि संविधान बदल देंगे? उनसे कह दो कि अपनी औकात में रहे और अपनी गंदी नीयत और सोच बदल दे, वरना भीम के बच्चे उन्हें नेस्ता नाबूद कर देंगे। चाहे कोई भी व्यक्ति, संगठन, धर्म या पार्टी हो, उसका हम इतिहास और भूगोल बदल देंगे। बताओ कौन कहता है कि संविधान बदल देंगे? तुम्हारी औकात दो कौड़ी का भी नहीं है और तुम संविधान बदलने की बात करते हो। जिस संविधान पर पूरी दुनिया को गर्व है, तुम उस संविधान पर उंगलियां करते हो, तुम्हारी सारी उंगलियां तोड़ दी जाएगी। क्या तुम इस बात का अंदाजा नहीं करते हो? बताओ कौन कहता है कि संविधान बदल देंगे? जिस संविधान से पूरा देश चल रहा है, जिस संविधान से जनता सुख चैन से सो रहा है, जिस संविधान से तुम्हें पद और पैसे मिल रहा है, तुम उस संविधान को बदलने की बात करते हो, तुम्हारी सारी औकात तौल दी जाएगी। क्या तुम इस बात का अंदाजा नहीं करते हो? बताओ कौन कहता है कि संविधान बदल देंगे? जिस संविधान ने जनता को सारे अधिकार दिया है, समता, स्वतंत्रता, बंधुता और न्याय का अधिकार दिया है, समाजवादी धर्मनिरपेक्ष राज्य का बेहतर सिद्धांत दिया है, तुम उस संविधान को बदलने की बात करते हो, तुझ पे देशद्रोह का मुकदमा चलाया जाएगा। क्या तुम इस बात का अंदाजा नहीं करते हो? बताओ, कौन कहता है कि संविधान बदल देंगे? जिस संविधान को देश को आजाद करने वालों ने बनाया, अपने आने वाले पीढ़ियों खातिर संविधान में सपने सजाया और अपने हर एक सपने पर विचार विमर्श और चर्चा कराया, तुम उस संविधान को बदलने की बात करते हो? तुम्हारे इस गंदे इरादे और सपने को चकनाचूर कर दिया जाएगा। क्या तुम इस बात का अंदाजा नहीं करते हो? बताओ, कौन कहता है कि संविधान बदल देंगे? जिस संविधान ने अंग्रेजों की हुकूमत हटा दी, जिस संविधान ने गरीबी, भूखमरी और सारे अत्याचार मिटा दी, जिस संविधान ने भेदभाव और असमानता की जड़ें उखाड़ दी, तुम उस संविधान को बदलने की बात करते हो? तुम्हारे इस गंदी मनुवादी सोच को रौंद दिया जाएगा। क्या तुम इस बात का अंदाजा नहीं करते हो? बताओ, कौन कहता है कि संविधान बदल देंगे? जिस संविधान से सभी धर्मों के लोग सुख चैन से रहते हैं, जिस संविधान की वजह से कोई किसी से भेदभाव नहीं करते हैं, जिस संविधान की वजह से इंसान को इंसान और सबको एक समान समझा जाता है, तुम उस संविधान को बदलने की बात करते हो? क्या तुम अपनी मनुवादी कानून को फिर से लाना चाहते हो? बताओ, कौन कहता है कि संविधान बदल देंगे? जिस संविधान ने नीति निर्देशक लक्ष्य को निर्धारित किया, जिस संविधान की उद्देशिका ने एक आदर्श उद्देश्य दिया, परिस्थितियों के अनुकूल बेहतर खातिर संविधान संशोधन का अधिकार दिया, फिर भी तुम इस संविधान को बदलने की बात करते हो? बताओ, इस संविधान के आगे तुम्हारी क्या हैसियत और औकात है? क्या संविधान के आगे तुम्हारी कोई औकात है? तुम खुद जानते हो। बताओ, कौन कहता है कि संविधान बदल देंगे? जिस संविधान की वजह से संसद और न्यायालय चल रहा है, जिस संविधान की वजह से देश की पूरी व्यवस्था चल रहा है, जिस संविधान की वजह से देश नए नए कीर्तिमान स्थापित कर रहा है, तुम उस संविधान को बदलने की बात करते हो? तुम्हारी सारी वकालत तुरंत अंदर घुस जाएगी जो भारत और भीम के संविधान को उंगलियां उठा रहे हो। बताओ, कौन कहता है कि संविधान बदल देंगे? उससे कह दो कि अपनी औकात में रहे, वरना भीम के बच्चे नेस्ता नाबूद कर देंगे। हम जानते हैं कि तुम देश के पीएम के आर्थिक सलाहकार के अध्यक्ष हो। देश की आर्थिक व्यवस्था और ढांचा जर्जर और बेकार हो गई है। बेरोजगारी, महंगाई और जीडीपी पूरी देश का जल रही है और तुम संविधान बदलने की बात करते हो। बताओ, कैसे आर्थिक सलाहकार हो जो सब कुछ ध्वस्त हो और व्यस्त हो रहा है? बताओ, कौन कहता है कि संविधान बदल देंगे? जिस अंबेडकर को आज पूरी दुनिया हृदय से मानती है, जिस अंबेडकर को आज पूरी दुनिया दिल से सलाम करती है, जिस अंबेडकर ने बीमारी के हालातों में भी अकेले संविधान रचे, तुम उस तुम उनके त्याग, बलिदान और महानता के इतिहास को मिटाना चाहते हो। तुम केवल आर्थिक मामलों में ही अंबेडकर के पैल के धूर के बराबर नहीं हो। तुम्हें तो गांव गली के कुत्ते भी नहीं जानते होंगे और पूछते होंगे। बताओ, कौन कहता है कि संविधान बदल देंगे?
भारत भारत माँ के संविधान पर केवल अंबेडकर का ही विश्वास नहीं था, जिस देश को आजाद करने वाले और देश की पूरी जनता का विश्वास था। यह संविधान जनता का, जनता द्वारा और जनता के लिए बनाया गया है। तो बताओ मनुवादी, क्या तुम स्वतंत्रता सेनानी और जनता के खिलाफ हो? क्या तुम वही रूढ़िवादी, सामंतवादी, पूंजीवादी कानून को फिर से लाना चाहते हो? तुम अपनी पूरी औकात, ताकत या षड्यंत्र रच लो, तुम इसे कुछ नहीं कर पाओगे। बताओ कौन कहता है कि संविधान बदल देंगे? उससे कह दो कि अपनी औकात में रहे, नहीं तो भीम के बच्चे उन्हें नेस्ता नाबूद कर देंगे। चाहे कोई भी व्यक्ति, संगठन या पार्टी हो, उसका हम इतिहास और भूगोल बदल देंगे। साथियों, मैं इसी अपनी कविता के माध्यम से देश को आह्वान करना चाहता हूं, बहुजन समाज, किसान, मजदूर युवाओं को ये अपील करना चाहता हूं कि इस सरकार को उखाड़ फेंकिए। और मुझे लगता है कि इंडिया गठबंधन ही जो जितने भी पार्टियां हैं, अगर वो जीत रही है तो आप उसे जिताइए। मैं यही अपील करना चाहता हूं। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है इस भाजपा और मनुवादी को उखाड़ फेंकना। साथियों।
तो हमने बात की नरेश राज अंबेडकर से, जिन्होंने अपना गीत सुनाया। आपकी क्या राय है? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। RANJAY कुमार, कैमरामैन आशीष के साथ, धन्यवाद।